दोस्तों, हमारा दिमाग अद्भुत क्षमताओं और शक्तियों का भंडार है, लेकिन हम आमतौर पर इनसे अनजान होते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि हम अपने दैनिक जीवन के मामलों में इतने उलझ जाते हैं कि हम अपने दिमाग को शांत, स्थिर और केंद्रित नहीं कर पाते हैं और इसलिए इसकी अद्भुत और चमत्कारी क्षमताओं का अनुभव नहीं कर पाते हैं। ये बिल्कुल सूर्य की तरह है जिसमें अपार शक्ति है, लेकिन उसकी ऊर्जा पूरे सौरमंडल में नष्ट हो जाती है। लेंस की सहायता से जब हम उसके प्रकाश का एक छोटा सा भाग भी कागज़ पर केंद्रित करते हैं तो कागज़ को जलाने के लिए पर्याप्त ऊष्मा उत्पन्न हो जाती है। यही बात हमारे दिमाग पर भी लागू होती है। दोस्तों, मन को स्थिर और एकाग्र करके ही हम अपने मन की विशाल शक्तियों को समझ सकते हैं और उनका रचनात्मक उपयोग कर सकते हैं। आज की तकनीक की दुनिया में हम सभी अपने साथ सेलफोन रखते हैं और अपने विचारों और भावनाओं को दूर बैठे दूसरों तक पहुंचाते हैं। हालांकि पहले के समय में भी विचारों और भावनाओं को लंबी दूरी तक प्रसारित किया जाता था। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि यह मन की अद्भुत शक्ति का उपयोग करके किया गया था, जिसे आज की आम भाषा में telepathy के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, telepathy को दुनिया में कहीं भी किसी अन्य व्यक्ति तक मानसिक विचारों, उपचारात्मक ऊर्जा या भावनाओं को प्रसारित करने और प्रभाव डालने के रूप में परिभाषित किया गया है। ये हमारे अवचेतन मन की एक आकर्षक शक्ति है जो एक जगह बैठती है। इस telepathy का उपयोग करके हम दुनिया में कहीं भी संपर्क स्थापित कर सकते हैं और यह संपर्क केवल मनुष्यों तक ही सीमित नहीं है, बल्कि पौधों, जानवरों और वास्तव में ग्रहों या सितारों सहित इस ब्रह्मांड की किसी भी वस्तु तक पहुंचना संभव है। दोस्तों, telepathy मन की एक जन्मजात शक्ति है। ये न केवल मनुष्यों में बल्कि पौधों और जानवरों में भी मौजूद है। ये सब हमारे अवचेतन मन के माध्यम से ही होता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि हमारे पास सूक्ष्म जगत से संपर्क स्थापित करने का एकमात्र साधन अवचेतन मन ही है। telepathy के प्रयोग से हम हजारों मील दूर किसी भी व्यक्ति से संपर्क स्थापित कर सकते हैं। इस क्रिया में हम जो भी विचार या भावनाएं व्यक्त करना चाहते हैं, पहले उनकी स्पष्ट छवियां कल्पना में बनती हैं और फिर अपने अवचेतन मन पर ध्यान केंद्रित करके उन्हें दूसरे व्यक्ति के अवचेतन मन तक पहुंचाते हैं। दोस्तों, जब भी हम telepathy करते हैं तो हमारा अवचेतन मन सामने वाले व्यक्ति के अवचेतन मन से जुड़ जाता है और फिर हम अपने मन में जो भी सोचते हैं, चाहे वह सकारात्मक हो या नकारात्मक, धीरे धीरे दूसरे व्यक्ति के अवचेतन मन में गूंजने लगता है। यदि इन कल्पनाओं को नियमित रूप से बार बार व्यक्त किया जाता है तो विचार तरंगें मजबूत होने लगती हैं और जैसे जैसे दूसरे के मन में गूंजती तरंगें ताकत हासिल करती हैं, शक्तिशाली होती जाती हैं। इसमें जो विचार व्यक्त किए जाते हैं वे धीरे धीरे प्रभावी होने लगते हैं।
जैसे चेतन मन और विवेकशील बुद्धि पर नियंत्रण। और धीरे धीरे लेकिन निश्चित रूप से दूसरा व्यक्ति संचरित विचारों के अनुसार सोचना और व्यवहार करना शुरू कर देता है। इसमें चेतन मन जितना मजबूत होगा, किसी व्यक्ति को प्रभावित करने में उसे उतना ही अधिक प्रयास और समय लगेगा। इसके विपरीत एक कमजोर चेतन मन प्रभावित करने में अधिक सक्षम होता है। दोस्तों, telepathy के द्वारा हम अपने दैनिक जीवन में, अपने संबंधों में, परिस्थितियों में और अपने जीवन में कई वांछित सकारात्मक बदलाव ला सकते हैं। प्रार्थनाएं, शुभकामनाएं और सद्भावनाएं जो हम ईमानदारी से दूसरों के लिए चाहते हैं, telepathy के माध्यम से ही काम करती हैं। और telepathy के नियम तब भी लागू होते हैं जब किसी दूर स्थित व्यक्ति को प्रभावित करने और उसे सम्मोहित कर उसके दिमाग पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए तांत्रिक नकारात्मक शक्तियों का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, यदि telepathy ना होती तो न तो तांत्रिक शक्तियां काम करती और न ही प्रार्थनाओं और शुभकामनाओं का कोई असर होता। ये सब हमारे अवचेतन मन की इस अद्भुत शक्ति के कारण ही कार्य करते हैं। आज reiki, pranic healing, crystal therapy आदि जैसी कई दूरवर्ती उपचार विधियां उपलब्ध हैं। इनमें से telepathy एक बहुत ही प्राकृतिक अव्यक्त क्षमता है जो हम सभी के पास है और इसे विकसित करके हम प्राणिक हीलिंग को पूरी दुनिया में कहीं भी किसी भी व्यक्ति तक पहुंचा सकते हैं। इस पद्धति के प्रयोग से हम किसी दूसरे व्यक्ति से दूर रहते हुए भी उसके सभी प्रकार के छोटे बड़े शारीरिक, मानसिक, भावनात्मक रोगों का इलाज कर सकते हैं। रेकी के अभ्यास में उपचारकर्ता के ठीक बगल में बैठे व्यक्ति या दूर बैठे व्यक्ति को उपचार देने में कोई अंतर नहीं है। वास्तव में अक्सर दूर का उपचार सत्र ठीक विपरीत व्यक्ति के उपचार सत्र की तुलना में कहीं अधिक जल्दी समाप्त हो जाता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि दूर के सत्र में उपचार शक्तियां बहुत तेजी से प्रवाहित होती हैं और सूक्ष्म स्तर पर बहुत तेजी से कार्य करती हैं। इस तथ्य को दुनिया भर के लाखों रेकी चिकित्सकों द्वारा सफलतापूर्वक सिद्ध किया गया है। दोस्तों, telepathy के द्वारा उस नकारात्मकता को ठीक करना और समाप्त करना संभव है जो हम अपने पिछले जन्म से वर्तमान जन्म में लेकर आ रहे हैं। हम telepathy के माध्यम से विचारों को भविष्य में भी प्रसारित कर सकते हैं और अपने लिए वांछित भविष्य का निर्माण कर सकते हैं। जब एक व्यक्ति दूरवर्ती उपचार के माध्यम से दूसरे व्यक्ति का इलाज कर उसे स्वस्थ बना सकता है और उसके लिए सकारात्मक परिस्थितियां बना सकता है, तो यदि लाखों लोग ब्रह्मांड में सकारात्मक ऊर्जा भेजते हैं तो वे भी एक सकारात्मक परिवर्तन ला सकते हैं, बल्कि पूरी दुनिया में एक सकारात्मक परिवर्तन ला सकते हैं। जब लाखों पुरुष और महिलाएं मिलकर एक शक्तिशाली सकारात्मक भावना का कंपन पैदा करते हैं तो यह संभव नहीं है कि यह शक्ति ब्रह्मांड में गायब हो जाए। इसे अपना सकारात्मक प्रभाव डालना ही होगा और वह अवश्य डालता है। दोस्तों, telepathy का उपयोग करके हम समय और स्थान की सभी बाधाओं को पार कर सकते हैं और पिछले युग या भविष्य के युग के साथ संपर्क स्थापित कर सकते हैं। telepathy हमारे मन में उठने वाली भावनाओं या विचारों के अनुरूप पूरे ब्रह्मांड में किसी भी व्यक्ति, वस्तुस्थिति या घटना से कुछ ही सेकंड में संपर्क स्थापित कर सकती है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं telepathy के माध्यम से हम जीवित प्राणियों को ठीक कर सकते हैं?
उदाहरण के लिए हम दूर से पौधों को ठीक कर सकते हैं और उन्हें सामान्य किस्मों की तुलना में अधिक स्वस्थ और हरा भरा बना सकते हैं। एक ही स्थान पर रहकर हम telepathy के माध्यम से सूक्ष्म जगत में प्रवेश करके हजारों गतिविधियां संपन्न कर सकते हैं। दोस्तों, telepathy कोई नई खोज नहीं है। इसका उपयोग सदियों से किया जा रहा है। जो नया हो सकता है वह है इसकी गहन जांच और दैनिक जीवन में इसका उपयोग। telepathy के पीछे मुख्य सिद्धांत यह है कि इस ब्रह्मांड में हम सभी एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और हम आंतरिक हैं। इस सृष्टि के घटक जिस तरह पानी से भरे टब में उठने वाली तरंग फैलती है और पूरे पानी को कंपित कर देती है, ठीक उसी तरह telepathy में भी मन से उठने वाली तरंगें फैलती हैं और दूसरे व्यक्ति तक संचारित हो जाती हैं। अंतर केवल इतना है कि telepathy में प्रसारित तरंगें निर्देशित होती हैं किसी विशिष्ट व्यक्ति की ओर और केवल उसके द्वारा ही प्राप्त होते हैं। अन्य लोग उन तरंगों को नहीं पकड़ सकते। दोस्तों, telepathy मानव मस्तिष्क की कई अद्भुत शक्तियों में से एक है और ये तब विकसित होती है जब मन शांत, स्थिर और केंद्रित हो जाता है। telepathy की विधि में मन को भी प्रशिक्षित करना पड़ता है। नियमित अभ्यास से मस्तिष्क का विकास होने लगता है और यह शक्ति अपने आप प्रकट होने लगती है। आधुनिक समय में लोगों को telepathy सीखने की आवश्यकता महसूस नहीं हो सकती है, लेकिन अपने दिमाग को बेहतर ढंग से समझने और उपयोग करने के लिए हमें इस शक्ति को विकसित करने का प्रयास करना चाहिए। ये हमारे दिमाग की एक अद्भुत शक्ति है और हमें इसके बारे में जागरूकता बढ़ानी चाहिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अपना बहुमूल्य समय देने के लिए आपका बहुत बहुत आभार। धन्यवाद।